नमस्कार दोस्तों मैं परतिव कुमार आज आपको फिर लेकर आया हूँ दुर्भासा धाम दुर्भासा धाम देखिया मंदिर निर्माड़ा धीन है बागी और मंदिर आपको अभी देखने को मिलेंगे देखिया बाबा जैगंदास का मंदिर हैं तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं समसान घाट की तरफ देखिए हमारे सामने समसान घाट अस्थल दिख रहा है हम सबसे पहले उस समसान घाट के परदिस को देखेंगे और वहां की जानकारी लेंगे कि क्या कुछ है कैसे है कहां मृत सरीर को जलाया जाता है कैसा अस्थान है वहां का इन सभी बातों की जंकारी लेने के लिए हम सबसे पहले चलते हैं अपने इस दुर्वास अधाम के समसान घाट पर तो चलकर वहां का हम जाजा लेते हैं कि यह दुर्वास अधाम यहां लगबग पचास से पचास किलोमेटर की आसपास की लोग अपने पारिजनों की मिर्त सरीर को लेकर उनका अंतिन साथकार करने के लिए यहां पर आते हैं और अम्तिन साथकार का कारिकरम करके और जाते हैं तो देखिए अब हम आप पहुंचे हैं उस अस्तान पर जहांकि मुर्दें जलाए जाते हैं यह नहीं मित सरीर को देखिए कुछ लोग यहां से मित सरीर को अंतिन साथकार करके मुआ से निकल रहे हैं तो बने नए वीडियो में हम आपको दिखाने का प्यास करते हैं देखिए हम लोग आए वे अधर समसान घाती तरफ तर गुमाई एक तेमर में हमारे लोग इधर से आ रहे हैं विश्की देखर के आगे चलिए आप आईए विश्की को आईए विश्की है कि अधर इससे में खता है कि तमसान घाती हैं कि यहां पर मुद्र को फुपा जाता है और यह नदी है वही जो बासर इसी जो जिसमें लोग नहां रहते हैं जो इली हाँ जो अस्नान कर रहे थे भी कि अधर कि अधर कि अधर कि यहां पर जो लोग मिट्टी देने आते हैं कि मुर्दा को जलाने आते हैं अपने सली इस अपने सायोगियों की अपने रिष्शितारों की अपने परिवालों की जिसे लास लेकर आ हैं तो दूप और बरसात से बसीने के लिए यह हूं बनाए जा रहा है और लोग यहां पर आएंगे तो छाया मिलेगी लोगों को और हम लोग नदी के पास में फिर से चलते है कि आपका नाम आपका क्या है तुलती आप यहां की देख रेक करते हैं अच्छा बहुत अच्छा तो हम लोग यहां पर वीडियो बनाने के लिए पर यहां की जो लोग भी यहां पर आते हैं अपने परिवार वालों की लास जलाने के लिए तो यह भाई साहब है और अपना सहयोग देते हैं अपने जरूर्ते अपने अवकाद भर लोग देते हैं इस पाथ जामें बहुत खुशी है वाई खाना खाई ठीक भाई आओ डब तो बते हैं बते हैं प्रच्छ प्रच्प कि यहां पर जो कि इस समसान गाट पर लोग अपने पज़वार वालों की जो कि लास को लेकर आते हैं और जलाने के लिए इधर मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि यहां भी अस्तान बनारे लोगों के छाय के लिए बनाया जा रहा है तो पानी उन्हीं ज्यादा तो वहां पर जलाए जाता है अगर पानी बरसात के समय में अगर काफी पानी हो गया नदी भर गई है तो उस समय क् जो आजम कजी लेका बहुत ही मातोकुड बहुत ही प्रसिद्ध अस्तान है दुरवासा धाम तो आप लोग को मैं और कुछी कुछ सीन दिखाने ले चलता हूँ तो भाइजों आद देख सकते हैं हमारे इस अस्तान सर समसान गाट के बलन में है कि शीव जी की मूर्ति दिखाना चाहेंगे देखिए करीब 15 फिट की हुजाई में या मूर्ति बनाई गई है आपको थोड़ा सा दूर से मैं दिखाना चाहूंगा क्योंकि पास्में से दिखाना संभव नहीं है मूर्ति का आकार बड़ा है और लगे पास्में हम आपको दिखाने का प्यास कर रहे हैं कि अधाना देखिए यह सिव जी की मूर्ति बनाई गई है और यहां इनका अस्थान बना गया है यहीं पर इस शिव जी की मूर्ति को अस्थाचित किया जाएगा और प्रयास करूंगा कि आप लोग अधिक से अधिक संक्या में अस्थापना दिन के पहुंचकर और इसे मूर्ति की अस्थापना करने में अपना सयोग दीजिए यहां देखिए इस समसान घाट का मुख्य द्वार है जाता है और आज तो काफी डाउन है आज तो आसा कुछ भी नहीं है और अच्छी बात है कोई आंदल को सब्सक्वाना है जाना आहि कि यहांपर सभी हो आज़े लेगा जए थी हो यह कुछकर हो द्याना है लंदा आज वह जाना है दिए देख रहे हैं आज क्या गश्चय थे बताय। तो आपका नाम भाया चलिए बहुत अच्छा है तो आप लोगे दुकान करते हैं आठाचा अच्छा ब्रेट कितने का देते आप हम सत्व हैं चलिए ही रेट हर जगां का करी पर वाजि एगल सोचते हैं लूटने के लिए नही नहीं कापी लोगे बोलते हैं के अप्ल रेट जाता है देरे लेकिन मांगा आई का समय है इतना सश्था कोई देगा कि छला जाहो जाहो एक अभींड़ा आई ये भाईया जी ब्रेड खा लीजीए कि यह अमारे के में देने का परियास करेंगे तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सॉस्क्राइब करें तेने बाद